I'm gonna love you. I'm gonna.
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल Traveltips पे। ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, मैंने थाईलैंड के ऊपर एक budget वीडियो बनाया था, जिसको देखने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में बोला कि सर आप Dubai पर भी एक budget वीडियो बनाएं। तो काफ़ी रिसर्च के बाद और ख़ुद के एक्सपीरियंस करने के बाद मैंने ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप Dubai सिर्फ 25,000 रुपये के अंदर तीन रात चार दिन के लिए कैसे जा सकते हैं। शायद ये कुछ लोगों को महंगा लगे, पर दोस्तों ध्यान रखें Dubai एक महंगी जगह है, वो थाईलैंड की तरह इतनी सस्ती नहीं है। तो 25,000 मिनिमम कॉस्ट तो आपको देनी ही पड़ेगी। इस वीडियो को मैंने आसान रखने के लिए इसको कई पार्टों में डिवाइड किया है। साथ ही में आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना ना भूलें, वहाँ मैं कोशिश करूँगा Hotels के लिंक्स और जहाँ पे आप खाएंगे पिएंगे उसके लिंक्स भी डाल दूँ। तो पहला है वाई Dubai, मतलब आपको Dubai क्यों जाना चाहिए। Dubai दोस्तों शहर है टॉलेस्ट बिल्डिंग का। यहाँ पर आपको मिल जाएगा largest shopping mall of the world, largest dancing fountain. Dubai जैसी दुनिया में और भी कोई जगह नहीं है, तो एक trip तो Dubai की बनती ही है। साथ ही budget travel के लिए ये जगह बहुत ही अच्छी है। अब बात कर लेते हैं फ़्लाइट की। दोस्तों इंडिया से Dubai के लिए फ़्लाइट दिल्ली से भी जाती है, बॉम्बे से भी जाती है और दो तीन और इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जाती है। Mumbai से आपको Dubai के लिए फ़्लाइट सबसे सस्ती पड़ सकती है। Mumbai से Dubai और Dubai से रिटर्न टिकट आपको 14,800 के बीच तक पड़ सकता है। टिकट बुक करने से पहले ध्यान रखें कि आप टिकट दो से तीन महीने पहले एडवांस में बुक कर लें। आप अपनी कंप्यूटर स्क्रीन्स या मोबाइल स्क्रीन्स पे टिकट देख सकते हैं। थर्ड है डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या चाहिए। आपको बस Passport चाहिए आपका और वीज़ा चाहिए। Dubai के लिए वीज़ा बुक करने के लिए आपको आपके एजेंट की ज़रूरत पड़ सकती है। आप पर्सनली या खुद ही इंटरनेट से ये बुक करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। इंडियंस के लिए वीज़ा फ़ीस है साढ़े चार हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में। वीज़ा के लिए travel एजेंट ढूंढना मुझे नहीं लगता बहुत मुश्किल काम है। आजकल हर शहर में travel एजेंट होते हैं, तो आपको ये आसानी से मिल जाएंगे। बताऊंगा where to stay in Dubai, मतलब कि आप Dubai में होटल में कहाँ रह सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको दो तीन Hotels के नाम बताऊंगा, साथ ही डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक डालने की कोशिश करूंगा। फर्स्ट है पैनोरमा ग्रैंड होटल Dubai में। ये Dubai के बीचों बीच बसा हुआ है। यहाँ पे पर नाइट की कॉस्ट है three thousand one hundred rupees per person. यहाँ पे आपको 24 घंटे रूम सर्विस, साथ ही में कॉफ़ी शॉप भी पास में ही है। सेकंड है सेंट जॉर्ज होटल। ये Dubai के कुछ ट्रेडिशनल Hotels में से एक है। यहाँ पर पर नाइट आपको 3400 के बीच में पड़ जाएगा।
इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है sea view hotel. Sea view hotel located है Dubai shopping and entertainment destinations के पास में। यहाँ पे आपको बहुत सारे रूम्स और स्वीट्स मिल जाएंगे। यहाँ की पर नाइट कॉस्ट है three thousand eight hundred rupees per night. दोस्तों, ये तो हो गई बात आपकी Dubai पहुँचने की और रहने की। तो अब कर लेते हैं बात आपके खाने पीने की। फर्स्ट है Shetty Restaurant. ये फेमस है अपने Goan food के लिए, साथ ही North Indian, Chinese और Seafood के लिए। यहाँ पे दो लोगों के लिए आपको अप्रॉक्सीमेटली सेवन हंड्रेड रुपीज़ देने पड़ेंगे। रात तक ये साढ़े ग्यारह बजे तक खुला रहता है, तो यहाँ जाना ना भूलें। सेकंड इस लिस्ट में है अल इब्राहिम होटल। ये मशहूर है अपनी पाकिस्तानी डेलिकेसीज के लिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं, आपको मीट पसंद है, तो यहाँ एक बार ज़रूर जाएं। दो लोगों के लिए यहाँ पर आपको अप्रॉक्सीमेटली बारह सौ रुपये देने पड़ेंगे। ये रात के बारह बजे तक खुली रहती है। थर्ड इस लिस्ट में है कारामा फूड स्ट्रीट। ये मशहूर है अपनी Chinese डेलिकेसीज के लिए और डक सिजलर के लिए, तो हाँ यहाँ भी एक बार ज़रूर जाएं। दो लोगों के लिए कॉस्ट यहाँ पे एट हंड्रेड अप्रॉक्सीमेटली पड़ जाएगी। खाना पीना हो गया, रहना हो गया, अब आप Dubai में आए हैं तो थोड़ा मस्ती भी करेंगे, यहाँ वहाँ घूमेंगे, शॉपिंग करेंगे। तो चलो बात कर लेते हैं आप लोगों की शॉपिंग की। शॉपिंग करने के लिए आप Dubai के लोकल मार्केट में जाएं, मॉलों में जाने से बचें, क्योंकि मॉल तो दोस्तों हर जगह होते हैं। लोकल मार्केट ज़रूर चेक करें। साथ ही आप Dubai आए हैं तो Abu Dhabi भी जाइए। The Abu Dhabi जाने के लिए बस चलती है वहाँ पे मात्र चार सौ पचास रुपये के लिए और सिर्फ दो घंटे लेती है। तो आप सुबह जाएंगे, शाम को वापस भी आ जाएंगे। Dubai गए हैं तो सैंड सफारी करना तो बनता ही है। आप सैंड सफारी कर सकते हैं तीन हज़ार पाँच सौ रुपये पर पर्सन के हिसाब से, तो ये ज़रूर कीजिएगा। अब मैं आपको कुछ दे देता हूँ टिप्स। Dubai जाने के लिए अगर आप प्लान कर रहे हैं तो जाइए समर में। मुझे पता है Dubai समर में बहुत गर्म होता है, पर दोस्तों अगर आपको एक budget travel करना है तो आपको ये चीज़ तो करनी ही पड़ेगी। अप्रैल टू अगस्त में टिकट बुक कीजिए। इस बीच में आपको फ़्लाइट टिकट छः हज़ार रुपये से भी कम में मिलेगा। Dubai में जाके टैक्सी बुक करना बहुत महंगा है, तो मेट्रो यूज़ कीजिए। आपको मेट्रो की एक दिन की टिकट अप्रॉक्सीमेटली दो सौ चालीस रुपये के बीच में पड़ जाएगी। और शॉपिंग करें Karama Market में, आप बिल्कुल भी ना जाएं मॉल्स में या एक्सपेंसिव शॉप्स में। और जहाँ तक बात आती है करेंसी एक्सचेंज की, तो Dubai तक के जाने के लिए आप थोड़ा बहुत करेंसी एक्सचेंज करा लीजिए, पर मेजर पार्ट आप रखिए Dubai में एक्सचेंज कराने के लिए, क्योंकि Dubai में रेट आपको बेटर मिलेगा, वहाँ पे एजेंट भी कम पैसा लेते हैं। और एक आखिरी बात ध्यान रखें, Dubai में जाने के लिए आपको इंग्लिश जाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे सभी इंडियंस या पाकिस्तानी होते हैं, तो कम्युनिकेशन करना वहाँ पे काफ़ी आसान है।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको लगता है मैंने कुछ गलत इन्फॉर्मेशन दी है या कुछ अपडेट है प्राइजेस में तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें और अपने सजेशन मुझे देते रहें ताकि मैं ऐसे ही budget वीडियो और और भी Traveltips की वीडियोस बनाता रहूँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस वीडियो पर लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।